बिहार शिक्षक भर्ती में आवेदन करने वाले छात्रों को तगड़ा झटका लगने वाला है। खास तौर पर वन टू फाइव यानी कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में डीएलएड छात्रों को। जी हाँ, क्योंकि बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो रिजल्ट है वो 13 अक्टूबर को जो सुनवाई होने जा रही है b.ed vs btc मामले पर, उस पर यहाँ पर निर्भर है, उसका रिजल्ट भी निर्भर है, साथ में बीएड अभ्यर्थियों की किस्मत पर भी उसी, उसी पर सुनवाई पर निर्भर है, जो कि दीपांकर वाला जो मामला है वो सुना जाएगा 13 अक्टूबर को। तो क्या है, कैसे, क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं, ये सभी चीज जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन इसलिए दबा लीजिए ताकि b.ed vs btc मामले की सुनवाई को लेकर या भर्ती से संबंधित कोई भी अपडेट हो तो आप पा सकें। देखिए, यहां पर साफ कहा गया है कि 15 तारीख तक रिजल्ट आ जाएगा। ये सबको मैंने भी आपको बता दिया है कि 15 तारीख तक जो आपका फेज वन का है 26/2023 वाला है वो रिजल्ट जारी हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद नई शिक्षक भर्ती जो कि 70,000 पदों पर, सॉरी 70,000 पदों पर होनी है। लेकिन यहां पर देखिए, शिक्षा विभाग ने कुछ तकनीकी पहलुओं पर यहां पर निर्णय लिया है। जैसा कि देखिए, प्राथमिक शिक्षक बहाली में बीएड और डीएलएड अभ्यर्थियों का मामला अभी सलटा नहीं है, क्योंकि 9 अक्टूबर को जो सुनवाई हुई थी वहां पर सरकार को अपनी एसएलपी वापस लेनी पड़ी। अब 13 अक्टूबर को जो सुनवाई है वहां पर सरकार भी पार्टी है, ठीक है, बिहार सरकार यानी कि वहां का शिक्षा विभाग। तो 13 अक्टूबर की सुनवाई में भी अगर यह मामला नहीं सलटता है तो माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। यानी कि यहां से स्पष्ट हो गया है कि अगर 13 तारीख को बीएड के पक्ष में, सरकार के पक्ष में फैसला नहीं आता है तो वन टू फाइव का जो रिजल्ट है वो बिहार सरकार रोकने वाली है। जी हाँ, ये कंफर्म है, यहां पर देख सकते हैं आप, साफ कहा गया है। फिर सुप्रीम कोर्ट पर टिकी है बीएड अभ्यर्थियों की निगाहें, क्योंकि 13 अक्टूबर को सुनवाई है। बीएड अभ्यर्थी चाहते हैं कि हमारी यहां पर जीत हो ताकि रिजल्ट भी आए और इस रिजल्ट में हम शामिल भी हों। और सरकार भी दोस्तों यही चाह रही है कि 3,80,000 जो बीएड अभ्यर्थी हैं उनके पक्ष में ही फैसला आए। और वो सरकार कह रही है, यहाँ पर आपने देखा कि अगर फैसला नहीं आएगा तो रिजल्ट को रोक लिया जाएगा, केवल माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का यहाँ पर रिजल्ट जारी किया जाएगा। जी हाँ, और यहाँ पर वो चीज़ें स्पष्ट भी की गई। राज्य सरकार को भी 13 अक्टूबर को संभावित सुनवाई का इंतजार है। हालांकि इस मामले पर शिक्षा विभाग ने आधिकारिक रूप से फिलहाल कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन इंतजार है और कहीं ना कहीं समाचार पत्रों के माध्यम से चीज़ें उभरती हुई दिख रही हैं कि इसी सुनवाई पर ही वन टू फाइव का जो रिजल्ट है वो निर्भर करेगा। सूत्रों के अनुसार बीएड अभ्यर्थियों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में 13 तारीख को सुनवाई होने वाली है। सुनवाई का इंतजार शिक्षा विभाग को इसलिए भी है क्योंकि उस केस में भी राज्य सरकार एक पक्ष है। और आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक शिक्षा विभाग नई याचिका दाखिल करने के लिए पहले से तय आधार को कुछ और मजबूत करने वाली है, यानी कि कुछ और मजबूती के साथ नई याचिका फाइल करेगी। यह बात यहाँ पर निकल कर आ चुकी है। याचिका का मूल आधार पिछली एसएलपी की भांति अब नहीं होगा, जिसमें विभाग ने तर्क दिया था कि सुप्रीम कोर्ट का राजस्थान फैसले के दौरान शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो चुकी थी। तो ऐसा कुछ तर्क अब नहीं देगी सरकार, कुछ ऐसा निकाल कर लेके आने वाली है। बताया गया है कि बेसिक शिक्षा विभाग कोर्ट को यह बताने की संभावना से भी इनकार नहीं है कि बीएड मामले में फैसला आने के बाद उसके अनुपालन के लिए NCTE का आदेश निर्गत होने के पहले शिक्षक नियुक्ति परीक्षा हो चुकी थी। अब कुछ नया निकाल कर लेके आने वाली है, कुछ नया पॉइंट रखने वाली है, जिससे वो नई एसएलपी के माध्यम से बीएड अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती में शामिल करा सके। जी हाँ, और इसीलिए अभी पहले तेरह अक्टूबर की सुनवाई का इंतजार है। अगर वहां से कुछ उनके पक्ष में नहीं आता है तो तुरंत यहाँ पर राज्य सरकार नई एसएलपी दायर कर देगी। अब लगातार सरकार को कई जगह से हार का सामना करना पड़ चुका है। अभी माननीय सुप्रीम कोर्ट से एक तरह से उसको हार ही कहेंगे, ठीक है, नौ अक्टूबर का। उसके बाद यहाँ पर देखिए हाई कोर्ट को लेकर भी जिक्र किया गया है। हाई कोर्ट से भी कई बार यहाँ पर झटका देखने को मिला है। बीएड वालों को प्राइमरी टीचर नहीं बनाने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला बिहार में संबंध नहीं। देखिए बाईस तारीख को Patna high court chief justice जी का ये आदेश था, खारिज किया गया। तो ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन सरकार पूरी तरह से अब कोशिश और तेज़ी से कर रही है, नए पॉइंट्स के साथ करने जा रही है कि हम बीएड को किसी भी तरह से नियुक्ति दिलाएं इस भर्ती में, ठीक है। वोट बैंक बनाने के लिए सरकार पुरजोर यहाँ पर अपनी ताकत को आजमा रही है, पुरजोर यहाँ पर कोशिश कर रही है। फिलहाल देखते हैं क्या चीज़ें होती हैं। अगर तेरह तारीख को फैसले में कुछ भी बदलाव होता है या फैसला सरकार के पक्ष में नहीं आता है तो दोस्तों वन टू फाइव में रिजल्ट के लिए खास तौर पर d.el.ed अभ्यर्थियों को काफ़ी लंबा इंतज़ार अब करना पड़ सकता है।